हे एवरीवन, नए वीडियो में एक बार फिर से स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं yt studio को कैसे मैनेज किया जाए। बहुत सारे ऐसे न्यू क्रिएटर हैं, उन्हें पता नहीं होता है कि yt studio से हम क्या क्या हम मैनेज कर सकते हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं yt studio चलाने के लिए सिखाने वाले हैं। इसके अलावा yt studio से आप बहुत कुछ कर सकते हैं। थंबनेल चेंज कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन चेंज कर सकते हैं, टाइटल चेंज कर सकते हैं, हैशटैग लगा सकते हैं, सर्च कर सकते हैं, ये सारा कुछ होता है। लेकिन जनरली आज हम बात करने वाले हैं वीडियो के परफॉर्मेंस के बारे में बताने वाले हैं। अगर आपने आज वीडियो अपलोड करा, इसका पूरा परफॉर्मेंस क्या है, पूरे एक महीने का परफॉर्मेंस क्या है, आपका वीडियो कहाँ कहाँ सर्च किया जा रहा है, कौन कौन से एज वाले आपके वीडियो देख रहे हैं, कौन कौन से कंट्री में आपका वीडियो चल रहा है, सारे डिटेल्स आज बात करने वाले हैं। पूरा प्रॉपर तरीके से आज सीखने वाले हैं। तो आपको आज सिखाने वाले हैं yt studio को मैनेज करना। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को प्रेस कर ऑल पर क्लिक कर देना ताकि नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। तो चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। yt studio को ओपन कर लेते हैं। वीडियो परफॉर्मेंस के बारे में क्या लास्ट वीडियो मेरा जो परफॉर्मेंस उसका क्या रहा, इस मोर व्यू पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे देख लीजिए बाय रैंकिंग, ये क्या है ये जान लीजिए। मान लीजिए आपने 10 वीडियो अपलोड करा है पहले, उसमें से ये दूसरा नंबर पर आपका वीडियो रैंकिंग कर रहा है, जो कि यहाँ पर हाईलाइटेड आपको दिख रहा है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर बैक आते हैं, इंप्रेशन क्लिक थ्रू रेट ये क्या होता है ये भी जान लेते हैं। एवरेज ड्यूरेशन आपका वीडियो देखा गया है। वीडियो एनालिटिक्स पर क्लिक करते हैं। अब यहाँ पर मेन चीज़ आपको समझना है, व्यूज़ आपका इतना आया, वॉच टाइम इतना आया, ये तो आप भी जानते हैं। ऑडियंस रिटेंशन आपका वीडियो कितना देखा गया है, ये चीज़ यहाँ पर आपको शो करेगा। इसके अलावा रियल टाइम व्यूज़, इस पर अगर हम क्लिक करते हैं तो आप समझ पाएंगे कि हमारा अड़तालीस घंटे में सोलह व्यूज़ आया और लास्ट एक घंटे में हमारा व्यूज़ कितना आया। फिलहाल हमारा व्यूज़ जो कि जीरो है, ठीक है। अब बात करते हैं रीच की। इंप्रेशन है क्या, इंप्रेशन के बारे में आपको हम डिटेल से समझा देते हैं कि इंप्रेशन है क्या और इंप्रेशन क्लिक थ्रू रेट है क्या। ये दोनों चीज़ में बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं। तो पहले आइए यूट्यूब को ओपन कर लेते हैं। यूट्यूब मैंने ओपन कर लिया। तो इंप्रेशन किसे कहते हैं, जैसे कि यहाँ पर देखिए, मान लीजिए कि ये वीडियो आया, इसमें मैंने क्लिक नहीं किया, ये भी वीडियो आया, मैंने क्लिक नहीं किया, इसके बाद ये भी वीडियो आया, मैंने क्लिक नहीं किया, तो इसी को कहते हैं इंप्रेशन। अगर मैंने इसे क्लिक कर दिया तो वो होगा इंप्रेशन क्लिक थ्रू रेट। तो आप ये चीज़ समझ गए, इंप्रेशन और क्लिक थ्रू रेट किसे कहते हैं, समझ गए। कितना परसेंट ट्रैफिक सोर्स है यूट्यूब सर्च से, चैनल पेज से, नोटिफिकेशन से, ब्राउजर से। इसके अलावा यहाँ पर टॉप एक्सटर्नल सोर्सेज नहीं है, टॉप वीडियो सर्च टर्म नहीं है, वीडियो कैटेगरीज this video नहीं है, प्ले लिस्ट से नहीं है, ठीक है। यहाँ पर जो भी रहेगा सारा चीज़ आपको बता देगा। इंगेज में आता है, इंगेज में वॉच टाइम आप पता कर पाओगे, व्यू ड्यूरेशन पता कर पाओगे, ऑडियंस रिटेंशन पता कर पाओगे, लाइक एंड डिसलाइक आप यहाँ पर एवरेज पता कर पाओगे। ऑडियंस पे क्लिक करते हैं, रिटर्न व्यूज़ है, न्यू व्यूअर है। तो यहाँ पर जो आप देख पा रहे हैं ये है ये न्यू व्यूअर है, ठीक है। रिटर्न व्यू रहेगा वो आपको इस कलर में देखने को मिलेगा। ये चीज़ आपको हम क्लियर करेंगे आगे, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे एज, कितना एज वाले आपके बच्चे वीडियो देख रहे हैं वो चीज़ यहाँ पे शो करेगा। जेंडर यानी कि मेल फीमेल कितना परसेंट देख रहे हैं। अब आते हैं मेन पॉइंट पे, जो हम अपना पूरा ओवरऑल वीडियो का परफॉर्मेंस चेक करेंगे। तो एनालिटिक्स पे हम क्लिक कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए मेरा पूरा ओवरऑल वीडियो का परफॉर्मेंस है, तो ये 28 डेज़ का परफॉर्मेंस है, ठीक है, लास्ट 28 डेज़ का, ठीक है। व्यूज़ हमारा 18,000 कुछ के हैं। इसके अलावा अंडरस्टैंडिंग योर परफॉर्मेंस, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको समझ में आ जाएगा व्यू फॉर सर्च रिजल्ट कितना सर्च किया जा रहा है वो चीज़, और आपका टोटल व्यूज़ कितना रहा, ये एक महीने का पूरा डिटेल्स है, ठीक है। इसके अलावा हिंट्स एंड टिप्स भी आप यहाँ से लर्न मोन कर कर पढ़ सकते हैं। इसके बाद बैक आते हैं। इसके अलावा यहाँ पर टॉप वीडियोज़ आपको देखने को मिलेंगे, 28 डेज में कितना वीडियो, कौन कौन सा वीडियो आपको सर्च कर रहा है, रैंक कर रहा है, वो चीज़ आप यहाँ पर देख पाएंगे 28 डेज में, ठीक है। टॉप वीडियोज़। बैक आते हैं, रियल टाइम पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप समझ पाओगे कि 48 घंटे में आपका इतना व्यूज आया और 60 मिनट में आपका 31 व्यूज आया। टॉप वीडियोज़ आपको देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा बैक आते हैं, रीच पे क्लिक करेंगे। रीच पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आ गया इंप्रेशन। तो इंप्रेशन हालांकि होता क्या है, तो इंप्रेशन आपको मैंने पहले भी बताया था इंप्रेशन क्या होता है। कोई भी वीडियो यूट्यूब पे जाता है, स्क्रॉल करता है, स्क्रॉल करता है तो वहाँ पर जो भी वीडियो आपको देखने को मिलता है, भले आप क्लिक करो या ना करो, तो उसी को इंप्रेशन करते हैं। और किसी बंदे ने क्लिक कर लिया तो आपका होगा impression click through rate. YouTube आपको दिखाया, आपने उस पर वॉच कर लिया तो वो इंप्रेशन क्लिक थ्रू रेट हो गया। अब बात करते हैं ट्रैफिक सोर्सेज टाइप के बारे में, जो कि मैं आपको अभी बता रहा हूँ। यूट्यूब सर्च से इतना परसेंट आया है, सजेशन से इतना आया है, एक्सटर्नल सोर्स से इतना परसेंट आया है, गूगल, क्रोम, Facebook में, Facebook मैसेंजर से इतना, टॉप यूट्यूब सर्च टर्म से इतना आया है, कौन कौन से वर्ड से सर्च किया जा रहा है यहाँ से भी आप समझ सकते हैं। इसके अलावा वीडियो सजेशन योर कंटेंट, यानी कि वीडियो के नीचे जो कंटेंट सजेशन होता है वो से आपका आ रहा है। Top playlist playing your content, आप ज़रूर प्लेलिस्ट बनाएं, इससे आप बहुत फ़ायदा होता है, आपको वीडियो व्यूज़ आने का बहुत बड़ा चांस होता है। इसके अलावा आते हैं इंगेजमेंट पे, इस पर क्लिक करते हैं, वॉच टाइम यहाँ से समझ पाएंगे, एवरेज ड्यूरेशन आप देख पाएंगे। इसके अलावा प्लेलिस्ट पे 0.1% मेरा रहा। टॉप कार्ड्स, कार्ड्स भी आप लगाया करें वीडियो में, इंड स्क्रीन जरूर लगाएं, इससे हमें बहुत फ़ायदा होता है। इसके अलावा ऑडियंस पे हम क्लिक करते हैं। ऑडियंस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख लीजिए दो ऑप्शन आपको मिलते हैं, रिटर्निंग व्यूअर, रिटर्निंग व्यूअर का कलर देख लीजिए जो कि नीचे है, और न्यू व्यूअर का कलर ऊपर है। इससे आप पता कर पाएंगे कि आपका पुराना व्यूअर कितना बार वीडियो देख रहा है और इसके अलावा आपका न्यू व्यूअर कितना है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर आप देख पाएंगे यूनिक व्यूअर जो उसी का परसेंट में यहाँ पर दिखाया गया है। तो ये ऑप्शन है, ये ऑप्शन आपको अच्छे से समझना है। आप अपने ऑडियंस को समझ पाओगे कि आपका ऑडियंस कब एक्टिव रहता है, यूट्यूब पर कब एक्टिव रहता है। तो यहाँ पर देखिए टाइम टेबल सब दिया गया है, कौन दिन कौन तारीख को ये ऑडियंस आपका ज़्यादा एक्टिव रहते हैं। यहाँ पर कलर भी दिया गया है, डार्क डार्क टाइप का कलर है, तो फ्यू व्यूअर मेनी व्यूअर्स, ठीक है। तो यहाँ पर टाइम देख लीजिए किस टाइम को और किस दिन को यूट्यूब पर ज़्यादा लोग एक्टिव रहते हैं, उसी हिसाब आप वीडियो को अपलोड करने से आपको व्यूज़ में फ़ायदा होगा। इसके अलावा नीचे आते हैं एज वाले परसेंटेज की बात करें तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं 13 से 17 वाले कितना आपका परसेंटेज है, वीडियो कितना देख रहे हैं, 18 से 24 वाले कितना परसेंटेज आपका वीडियो देखते हैं। इसके अलावा यहाँ पर जेंडर है, मेल 60% देख रहा है, फीमेल 38% देख रहा है। इसके अलावा टॉप ग्राफिक्स आप देख पाएंगे कि इंडिया में कितना परसेंट लोग आपका वीडियो देख रहे हैं, पाकिस्तान नेपाल में कितना देख रहे हैं। इसके अलावा लैंग्वेज है, वॉच टाइम सब्सक्राइबर है, यानी कि नॉट सब्सक्राइबर, जो सब्सक्राइबर नहीं है वो आपका वीडियो इतना परसेंट देख रहे हैं, सब्सक्राइबर इतना परसेंट वीडियो देख रहे हैं। इसके अलावा यहाँ पे है अदर वीडियो योर ऑडियंस, यानी कि आपका जो ऑडियंस है वो आपका वीडियो देख रही है कि नहीं, या फिर कोई चैनल पेज आपका सब्सक्राइब किया हो वो आपका वीडियो देख रहा है कि नहीं, यहाँ पे पूरा लिस्ट आपको देखने को मिल जाएगा। एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, थंबनेल को चेंज करना, टाइटल को चेंज करने के लिए बारे में बताते हैं। इस पर हम क्लिक करते हैं, पेंसिल वाले आइकन पे क्लिक करते हैं। यहाँ पर आप क्या है, डिस्क्रिप्शन की बात करें तो डिस्क्रिप्शन यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं, ठीक है। हैशटैग सर्च करते हैं, हैशटैग सर्च करिएगा तो यहाँ पर बहुत सारे आपको ऑप्शन मिल जाएंगे। हैशटैग जो भी आप यहाँ पर सर्च करोगे अवार्ड, वो आपको यहाँ पर सजेशन कर देगा, आपको दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। यहाँ से हैशटैग भी आप सर्च कर सकते हैं। इसके अलावा टैग वगैरह भी यहाँ से मैनेज किया जा सकता है। थंबनेल है वो भी आप यहाँ से चेंज कर सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर बैक आते हैं। तो गाइज मैं सारा चीज़ मैं आपको बता दिया कि किसे मैनेज करना है, कैसे क्या समझना है। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।